ये चूहे बिन बुलाए मेहमान की तरह आते हैं और जाने का नाम ही नहीं लेते हैं। दिन पर दिन हमारे घर में अपनी फौज बढ़ाते ही चले जाते हैं और हमारे किचन पे तो अपना कब्जा ही जमा लेते हैं।
हेलो एवरीवन, अगर आप भी चूहे से हैं बहुत परेशान तो ये नुस्खा ज़रूर आजमाएं। ये चूहे को दूर भगाने में आपका बहुत ही हेल्प करेगा। ये बहुत ही आसान सा नुस्खा है। इसके लिए आपको लेना है मैदा और मैदे में ही हम मिक्स करेंगे थोड़ा सा सोडा। दो चम्मच मैंने यहाँ मैदा लिया है और इसी में मिल मिला रही हूँ खाने वाला सोडा। ये जो चूहे होते हैं ना, ये इतने बड़े बड़े कभी कभी नुकसान कर देते हैं कि बता नहीं सकते हैं, क्योंकि कपड़े हैं जो कि कभी कभी ज़रूरी कपड़े होते हैं उसको भी आ, ये काट डालते हैं। कोई कोई चूहे तो इतने बड़े होते हैं कि घर के जो प्लास्टिक के डिब्बे होते हैं उनको भी काट डालते हैं। इसीलिए चूहों को भगाना बहुत ही ज़रूरी है और चूहे को भगाने का इससे बढ़िया आसान सा तरीका मेरे अकॉर्डिंग नहीं हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही आसान सा तरीका है। इसमें आपको कुछ ही चीज़ें मिलानी होगी और इसकी गोलियाँ आपको तैयार कर लेनी है। इसके लिए मैंने यहाँ मैदा लिया है, खाने वाला सोडा लिया है, इसमें मैंने मिलाया है हार्पिक और इसी में मैंने मिलाया है एक चम्मच शक्कर, यानी जिसको चीनी बोलते हैं। और इन सारी चीज़ों को हम मिलाएंगे एक पॉलीथीन हाथ में पहन के। अगर आपके पास ग्लव्स है तो ग्लव्स का इस्तेमाल कर लीजिए, अगर नहीं है तो मैं यहाँ पॉलीथीन का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसी तरह से आपको पॉलीथीन पहन के, क्योंकि इसमें मैंने मिलाया हार्पिक जो कि आपके हाथों को ख़राब कर सकता है। इसके लिए आपको जो है इस तरह से एक पॉलीथीन हाथ में बांध लेनी है। उसके बाद में इसको मिक्स कर लेना और मिक्स करने के बाद में इसकी छोटी-छोटी हम गोलियां बना लेंगे। इसमें मैंने देखिए शक्कर भी मिलाया है, क्योंकि शक्कर से जो है उनको मीठा पसंद होता है चूहों को, तो वो मीठा गोली समझ के वो खाएंगे, इसका टेस्ट उनको अच्छा लगेगा। और लेकिन इसमें जो हार्पिक मिलाया है उससे जो है उनको पेट में गर्मी पैदा होगी, इससे जो है वो परेशान होके भाग जाएंगे, क्योंकि हार्पिक होता है एक तरीके से केमिकल, और इसीलिए ये इसमें मैंने ये भी मिलाया है। और इस तरह से आपको छोटी-छोटी गोलियां बना के रेडी कर लेनी है। थोड़ा सा ही आप एक बार बना के देख लेंगे ना, आपको खुद पता चल जाएगा कितनी बढ़िया ये रेमेडी है। और इसको जो है ऐसी जगह आपको डालना है जहाँ की ख़ास तौर पे चूहे वहाँ बैठते हैं और वहीं पे ज़्यादातर सामान आपका नुकसान करते हैं। ऐसी जगह पे आपको ज़रूर डालना है, जैसे कि किचन में तो ज़रूर आपको डालना है। और अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, तो उसको बचा के डालना है, क्योंकि छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं जो भी देखते हैं वो उठा के खाने लगते हैं। जैसे कि साल छः महीने के जो बच्चे होते हैं उनसे बिल्कुल दूर रखना है ये सारी चीज़ों को, क्योंकि ये केमिकल इसमें पड़ा है, उनके लिए नुकसान कर सकता है। और ऐसी जगह डालें जहाँ कि बच्चे ना पहुँच पाएँ। जैसे सोफ़ा है, सोफ़े के नीचे चूहे बैठे रहते हैं, तो ऐसी जगह पे डाल दें। किचन में है, फ्रिज के नीचे हमने डाल दिया।
I hope आज का नुस्खा आपको पसंद आया होगा फ्रेंड्स। अगर पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।